गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स, आज की वीडियो में आप सभी का स्वागत है। आज की वीडियो में हम लोग बात करेंगे टाटा कंसल्टेंसी सर्विस के बारे में। टीसीएस की तरफ से आपका एक नया वैकेंसी आया हुआ है 2021 का। तो आज के वीडियो में आपको इसके बारे में पूरा डिटेल में बताऊंगा, इसलिए वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिए। अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ कर दो, बेल आइकन दबा दो, ऑल पे सेलेक्ट कर दो, ताकि जब भी मैं वीडियो डालूँ आपको सबसे पहले मिल जाए। तो चलिए फ्रेंड्स, आज की वीडियो को शुरू करते हैं। मैं आपको बताता हूँ one by one. So friend, हाल ही में जो है एक नया वैकेंसी आया हुआ है टीसीएस की तरफ से 2021 का। ओके, इसमें आपका काफ़ी सारा वैकेंसीज आई हुई है और सबसे अच्छी बात है इसमें आपका कोई भी एप्लीकेशन फ़ी नहीं है, किसी भी स्टेट के कैंडिडेट इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। ठीक है, तो चलिए मैं आपको इसके ऑफिशियल वेबसाइट पर जाके दिखाता हूँ कि क्या ये वैकेंसी आया हुआ है और कौन-कौन इसके लिए एलिजिबल है और कैसे आपको इसके लिए अप्लाई करना है। सो फ्रेंड, जैसे कि आप देख सकते हैं हम लोग आ चुके हैं इसके ऑफिशियल वेबसाइट पे। इसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, उस पर क्लिक करके इस पर पहुंच सकते हो और यहाँ से आप अप्लाई कर सकते हैं। ठीक है, तो अगर आप टीसीएस में IT sector में अपना करियर बनाना चाहते हैं तो इस पोस्ट के लिए ज़रूर से अप्लाई करिएगा। ठीक है, ये उन्हीं के लिए जो है नया वैकेंसी आया हुआ है, इसमें आपका फाइनल ईयर वाले भी अप्लाई कर सकते हैं। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं स्मार्ट हायरिंग ड्राइव जो है ओपन हुआ है टैलेंटेड 2019, 2020 और 2021 बैच के लिए ये नया वैकेंसी आया हुआ है। जितने भी बीएससी वाले हैं, बीसीए वाले हैं और बीसीएस स्टूडेंट, इन सभी के लिए जो है आपका ये नया वैकेंसी आया हुआ है 2019, 2020 और 2021 बैच वालों के लिए। ठीक है, इंपॉर्टेंट डेट्स की बात की जाए तो इसका रजिस्ट्रेशन जो है एंड हो रहा है 23 मई 2021 को, तो 23 मई तक आप इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। तो जितना जल्दी हो सके इसके लिए अप्लाई कर दीजिएगा। इसमें आपका एक ऑनलाइन टेस्ट होने वाला है जो कि आपका 6 जून 2021 को होगा, संडे को। ओके, उसके बाद आपका इंटरव्यू होगा एंड then उसके बाद यहाँ पे आपका सिलेक्शन होगा। ठीक है, अप्लाई करने के लिए सिंपल सा आप जो है रजिस्ट्रेशन now open पे क्लिक करके इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। यहाँ पे आप देख सकते हैं TCS smart hiring करके ये नया वैकेंसी आया हुआ है। ये जो आपका TCS smart hiring है एक्सक्लूसिव है for full time graduate from BCA या बीएससी। ठीक है, बीसीए या बीएससी वालों के लिए है। यहाँ पे आपका स्ट्रीम भी दिया हुआ है, computer science, IT, statistic, chemistry, physics, electronics, biochemistry and maths. ठीक है, एंड बीवॉक इन सीएस और IT. ठीक है, batch 2019, 2020 and 2021 year passing can apply. Okay, तो अगर आप बीसीए या बीएससी हो इन स्ट्रीम में तब आप इसके लिए अप्लाई कर सकते हो। ठीक है फ्रेंड्स, I hope आपको समझ में आया होगा। सिलेक्शन प्रोसेस के दौरान अगर आपका परफॉर्मेंस बहुत ही अच्छा होता है इंटरव्यू में और आपका टेस्ट में तो आपको जो है एक अपॉर्चुनिटी मिलेंगी TCS इग्नाइट यूनिट ज्वाइन करने की, ठीक है। इसमें आपका इंटर्नशिप होगा एंड then आपका इसमें सैलरी वगैरह भी इंक्रीमेंट होगा, ठीक है। तो इस तरीके का आपका जॉब नोटिफिकेशन आया हुआ है। TCS smart hiring application process कैसे करना है इसके बारे में पूरा डिटेल यहाँ पे दिया हुआ है, step one, step two, step three. तो यहाँ पे आप डिटेल में पढ़ सकते हैं कैसे आपको यहाँ पे रजिस्ट्रेशन करना है। टेस्ट की डिटेल की बात की जाए तो इसमें आपका जो है तीन सेक्शन रहेंगे, ठीक है। टोटल 120 मिनट का आपको टाइम मिलेगा। तीन सेक्शन में आपका वर्बल एबिलिटी रहेंगे जिसके कि 24 क्वेश्चन 30 मिनट का टाइम। उसके बाद आपका रीजनिंग एबिलिटी के 30 क्वेश्चन 50 मिनट का टाइम। उसके बाद आपका न्यूमेरिकल एबिलिटी 26 क्वेश्चन 40 मिनट का टाइम आपको दिया जाएगा, ठीक है। इस तरीके से 120 मिनट का टाइम आपको मिलेगा ये सारी चीज़ें सॉल्व करने के लिए। अब इसका एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया की बात की जाए तो जैसे कि मैंने आपको बताया फुल टाइम ग्रेजुएशन होना फ्रॉम बीसीए या बीएससी स्ट्रीम, यहाँ पे आप देख सकते हैं computer science, IT, statistic, chemistry, electronics, biochemistry and math and BVoc in CS और IT 2019, 2020 and 2021 year वाले ही इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं पास आउट, ठीक है। यहाँ पे आपका परसेंटेज क्राइटेरिया रखा गया है 50% आपके होना या सीजीपीए आपका 5 होना, ठीक है। यहाँ पे आप देख सकते हैं टेंथ में, ट्वेल्थ में, बीसीए या बीएससी में आपका मिनिमम 50% मार्क्स होना, तभी आप इसके लिए एलिजिबल होंगे, तभी आप इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। अगर आप फाइनल ईयर में हो, 2021 में पास आउट होने वाले हो और अगर आपका कोई भी बैकलॉग नहीं है तब भी आप इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। एज लिमिट की बात की जाए तो आपका मिनिमम एज 18 साल होना चाहिए और मैक्सिमम जो है आपका 28 साल होना चाहिए, ठीक है। आपका जो एकेडमिक क्वालिफिकेशन है उसमें आपका दो साल से ज़्यादा का गैप नहीं होना चाहिए। बाकी यहाँ पे आप देख सकते हैं फ्रिक्वेंटली आस्क्ड क्वेश्चन का यहाँ पे टैब दिया गया है, इसमें आप डिटेल में पढ़ सकते हैं जो भी आपके डाउट होते हैं, कुछ भी अगर आपको डाउट होता है तो इसमें आप पढ़ सकते हैं। इन्होंने बहुत ही अच्छे तरीके से यहाँ पे क्लियरली मेंशन किया हुआ है, ठीक है फ्रेंड। तो यहाँ पे आपको कोई भी दिक्कत नहीं होगी, ओके। तो अप्लाई करने के लिए सिंपल सा आपको रजिस्ट्रेशन नाउ ओपन पे क्लिक करना है। जैसे ही आप इस पर क्लिक करोगे तो आपके सामने कुछ इस तरीके का पेज आ जाएगा। तो अगर आप मोबाइल से अप्लाई करोगे तो कुछ इस तरीके का आपको ऑप्शन शो होगा। सिंपल सा आपको थ्री डॉट पे क्लिक करना है, नीचे स्क्रॉल डाउन करना है और यहाँ पे आपको डेस्कटॉप साइट पे क्लिक कर देना है। जैसे आप डेस्कटॉप साइट पे क्लिक करोगे आपके सामने कुछ इस तरीके का पेज आ जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं। तो सिंपल सा यहाँ पे आपको इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी आईटी पे क्लिक करना है। जैसे ही आप आईटी पे क्लिक करोगे तो आपके सामने कुछ इस तरीके का पेज आएगा। यहाँ पे जो है अपना पूरा रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं। अगर आपने इसको अभी तक कभी नहीं अप्लाई किया है तो यहाँ पे आप रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं। अगर आप इसके पहले अप्लाई कर चुके हैं तो लॉगिन करके अपना डिटेल यहाँ पे डाल सकते हैं, ठीक है। बाकी सब कुछ यहाँ पे डिटेल डालने के बाद यहाँ पे आप सबमिट पे क्लिक कर सकते हैं, आपका फॉर्म सक्सेसफुली अप्लाइड हो जाएगा। तो फॉर्म कंप्लीट होने के बाद जो है आपका एग्जामिनेशन होगा, कंफर्म होगा और उसके बाद आपका इंटरव्यू होगा। अगर आप सेलेक्ट हो जाते हो दोनों में तो यहाँ पे आपको सक्सेसफुली जॉब मिल जाएगा। यहाँ पे आप अच्छा खासा करियर बना सकते हैं IT sector में। ठीक है फ्रेंड्स, इसमें आपका कोई भी एप्लीकेशन फ़ी नहीं है। ठीक है, I hope आपको सारी चीज़ें समझ में आई होगी। अगर ये वीडियो पसंद आया तो लाइक करना, अपने दोस्तों के साथ शेयर करना, और कुछ कमेंट होगा तो कर देना फ्रेंड। तब तक के लिए अपना ध्यान रखना। Good bye.